मानिय मुख्याजिती जी को सुनने आये हैं चुप यह सर समाथ को जोड़ने के लिए सभा है आज सब जानते हैं कि अभी पिछले दिनों हमारी पार्टी के राश्की महासचु मानिय सतीश शनमिसरा जी ने पूरे हुटतर पगेस के 75 किलो में तरभुत सम्मेलन करके परामर समाथ के साथ साथ तमाम अच्छे लोगों को बहुदन समाथ पार्टी के साथ जोड़ने का तान किया था जो एक सफल कारेकरम दूरा है सारे लोग चुटे और उसकी दूसरी पार्टीयों के लोग भी नकल शुरू कर दिये चुकि मिसरा जी ने पहला कारेकरम अजोध्या से शुरू किया था जहां से भाजपा की गिंती शुरू होती है उन्होंने कहा पहले मैं उसी भील में उंगली डालूँगा और वहीं से संदेश दूँगा असंदेश गया पूरे उत्तर पदेश के अंदर फिर महमी ने कहा इनहीं अब पूरे उत्तर पदेश के अंदर मिसरा जी आप संसमाच के बीच जा करके संसमाच को जोलने की बात करेंगे मिस्राजी का ये दूसरा राउन सुलू हो गया है जो ये कहते हैं कि बस्पा कहीं दिप्ती नहीं उनसे मैं कहना चाहता हूं कि जरा आखे ठोले अपने चश्में को जरा साथ कर ले अए बस्पा खामोसी से तुना लड़ती है लाठी डंडे वाली पार्टी नहीं है और भार्टी जर्टा पार्टी के लोगों से कहना चाहता हूं कि जमीन खिसक चुकी है आपने मधब के नाम पे, जाती के नाम पे, धर्म के नाम पे आप वोग मांते हैं अर्यां सब्के है इसी बात को लेके मेरे दोस्तों देश की पार्लेमिन्ट में बहत चल रही थी कि ये देश मुतहिद रहेगा कि तूड जाएगा इसलिए कि भार्टी जल्ता पार्टी के लोगों जैसी नकलत इस मुल्क में फैला रहें, भेगभाव कर रहें आपस में दूसरे को लगाने की बात करते हैं लगता है ये देश कूड जाएगा इसी बात को लेके देश की पंचाइक में बात हो रही थी मिसरा जी इस बात के गवाँ है दो मिनिट का बहुजन समाज पार्टी को समय मिला बहुजन जी भी उसक्त हमारे साथ पार्लेमिक में थी मिसरा जी के साथ पी 6 साल में राज़स्वा में रहा हूँ दो मिनिट का पार्टी को मौका मिला मन्या बहुजन जी ने का हम सारी साथ दो मिनिट आप बोल दो मुट्दा इतना बना कि मुल्क मुटतहिद रहेगा, अखंद रहेगा, कि टूट जाएगा, दो मिनत में कोई अपनी बास साथ जो क्या रख सकता है मैंने कहा मेरे सामने मोदी जी भी बैठे थे, मैंने कहा लाओ मोदी जी को मैं एक सिर सुना के अपनी जगह ले लो अब मैंने क्या सिर सुनाया कि कब तक कि मधभी नसा बात कीज़ा, यह उनमाद वाली हवाँ बात कीएगा, यह मंदिर यह मद्जिद शिवालों के जगड़े, अरे जब वो तनीन होगा, तो क्या बात कीज़ेगा, अरे वो जी जी जमेजों कहीं तोट जाएगा, इसको सब के खून पसी ने मुहत्ताईद हो करके इस देश में अंग्रेजों को भगाने का काम किया, और आज सर्थ समाज इस हिंदुस्तान में मिलजुन के लगता हूँ, मेरे भाईयों बड़ा दुखक वीशाय है, जब देखो हिंदुस्तान, पाकिस्तान, हिंदु, मुस्लिद, क्या मां देने का काम किया, सारे गुन्ना, मास्या इस परदेश की सलाकों से बाहर बाग जाते थे, परदेश वोड़ के भाग जाते थे, वाहिस सार्थ सरकार जब जलाया, फिर बारह में अखलेश यातो जी भी आए, मैं अपने मुसलिन समाज के भाईयों से कहना चाहता हूँ, क्योंकि सर समाथ की सभा है, क्या वादा किया था अखलेश जी ने, कागडेश से गरदधन भी था, कहा था 12% डिजर बेशन देगे, कोई दंगा नहीं होगा, क्या हुआ 12% डिजर बेशन मिला, एक परशन नहीं मिला, दंगा मुझफर नगर में ऐसा कराया, जो कभी कोई भ दोस्तों, बात लबी हो जाएगी, हम सब इसला जुदो सुनना चाहिए, हम बहुत बोलते हैं, हम भी परदेश भर में खूंते रहते हैं, मान्या बहीं जिने, हमारे राश्री वाह सच्चु के साथ कहा कि आप सर समाथ के साथ साथ आप मुझलिक समाथ को भी जोड़ने चा कहते हैं कि गड़ बंदल हो गया, अरे बाइक कॉंगरे से गड़ बंदल तो हुआ ता अख लेजिंका, एक कईस पॉइंट चार परसेंट बोलत पाए थे, हम अकेले ले थे, 13.6 परसेंट बोलत पाए थे, आज सरु समाथ कह रहा है, जब सारे समाथ के लोगोंने बनवना और सारे लोगों ने भार के जलता पाटी को जब देखा, समाज बादी पाटी को देखा, तो आप सुलना को आपको करना है, कि पाच साल वहीं भी अच्छी थी, कि अखलेर की अच्छे थे, कि योगी जी थे, ठोग दूँगा, बार दूँगा, उल्डोजर चला दूँगा अरे भाई, ये कौन सी सरकार चल लए है, जो वे, लोगों को, दिलों को जो, समाज का विदास करो, ये बस्ता की सोच है, इसलिए मैं दोस्तों बात लंबी लग करते हुए, तमाम साथियों से अपीर करना चाहता हूँ, समाज के साथ, मुस्लिम समाज के साथियों सो भी कहन करना चाहता हूँ, कि आप लोग वाई उसमें अभी से लग जाए, पाचमी बार उत्तर प्रदेश में वहिंगी को मुखमत्री बनाना है, और सतीश कल मिश्रा साथ साथ रहेंगे, जब इनका समाज की जगा है, और साथ में जिस तरह सरकार बनी थी, बारत अक्सांदारी से चली थी, मैं दारे के साथ कहना चाहता हूँ, कि बारत बनाये किसी समाज को कोई उगली उठाने का मौकर नहीं दिया जाएगा, सर्थ समाज का काम होगा, इनी चंदलफास के साथ अपनी बात खत्ब करता हूँ, जए भीन, जए भारत, फुदा, आप्ट्यक लाल बहादु जए भीन, जए भीन, जए डारत खत्ब करता हूँ, कि बस चंद सब्तों में मानि मिस्राजी का इस्तिदाम सभाव पे स्वागत करने की गिर्पा करें। बतंदे रुख हवाओं का ओ असर पैदा करो, अगर जीना चाहते हो उस दुनिया में मान सम्वान से तो घर घर में एक अम्मेटर पैदा करो. किराकत कि रहा समा में कोले कोले से आयो है, सभी सम्वानी दुलों का मैं हार्दिक श्वागत बुनेंदन बंदर करता हूँ, कि आजी सभा के मुखेतती, राज्वाई शांसत, मानिक बोजान समापाठ्दी के महाशचो मानिक सथीष्ट मिस्राजी का मैं हर्दिक थन्वागत करता हूँ, साथ मैं आए हुए मांदिक निकुल दुवे जी का मैं हार्दिक दिल से सद्धन्वाद करता हूँ क्यों आओं कि धरकन मांदिक कपिल मिस्तरा जी को महुत हार्दिक दिल से द्धन्वाद देना चाहता हूँ दोस्तों समय बहुत करना है हम अपना सारा समय मानने मुखधित जो के दिरह चाहता हूं एक पादक्रस करता हूं दोस्तों भक्त बहुत कम है पूरा जोर्व लगादो उसको मैं समझाता हूं उसको आम समझा दो भूर्द देखिये कैसा भुचाल आएगा पर्देश तो पर्देश पूरा हिंदुस्तान मतल जाएगा दूसर बातों के साथ में अपनी बात को गिराम देते हैं सारा समय में अपने मुक्तिदी जिए को देरा चाहतू धन्यवाज जैगीन जैवाज